आज हम इस वीडियो में समझने वाले हैं कि इलेक्ट्रिक वायर पर बैठी चिड़िया को क्यों करंट नहीं लगता, लेकिन दो तारों के बीच से गुजरने पर चिड़िया को क्यों झटका लग जाता है और क्या इंसान को तार पकड़ने पर झटका लगेगा। तार पर बैठी चिड़िया के करंट न लगने के दो कारण होते हैं। पहला, सर्किट कंप्लीट न होना, अर्थात क्लोज लूप न होना। दूसरा, हाई रेजिस्टेंस। अब समझते हैं पहला कारण, सर्किट कंप्लीशन, जिसे हम क्लोज लूप भी कहते हैं। सर्किट दो प्रकार से कंप्लीट होता है। पहला फिजिकली, अर्थात सीधा कनेक्शन हो जाए, या फिर इलेक्ट्रिकली कनेक्शन। अब पहले समझते हैं फिजिकली कनेक्शन। वायर्स जो लगे होते हैं वो बिना इंसुलेशन वाले होते हैं, जिस पर पक्षी बैठ जाते हैं फिर भी उन्हें इलेक्ट्रिक शॉक नहीं लगता, क्योंकि इलेक्ट्रिसिटी में करंट पास होने के लिए क्लोज लूप अर्थात सर्किट का कंप्लीट होना आवश्यक होता है। जिस प्रकार एक बल्ब होता है और उसको एक फेज वायर से कनेक्ट कर दिया जाता है और बल्ब का दूसरा वायर खुला छोड़ दिया जाता है, तो बल्ब का सर्किट इनकम्प्लीट रहता है, जिससे बल्ब नहीं जलेगा। बल्ब को जलाने के लिए न्यूट्रल वायर या फिर ग्राउंड वायर या फिर दूसरा फेज वायर बल्ब से दूसरी टर्मिनल से कनेक्ट करना होगा, तब बल्ब जलेगा। इसी प्रकार किसी व्यक्ति या चिड़ियों को तब शॉक लगता है जब सर्किट कंप्लीट करते हैं। आपको बताते चलें कि किसी भी लिविंग बॉडी को शॉक तब लगता है जब उसकी बॉडी से होकर करंट पास होता है। तार पर बैठी चिड़िया को तब झटका लगता है जब अगर वो फेज वायर पर बैठी है और किसी दूसरे फेज वायर को या फिर न्यूट्रल वायर को टच कर जाती है या फिर लोहे के खंभे को टच कर जाती है जिस पर कि पहले से ही ग्राउंड रहता है। अगर किसी इंसान की बात की जाए तो इसी प्रकार उसके लिए भी शर्तें लागू होती हैं। आपने बहुत बार देखा होगा कि अगर कोई व्यक्ति जो सेफ्टी शूज़ पहनकर फेज वायर को भी छू लेता है तो उसे शॉक नहीं लगेगा, और अगर वही व्यक्ति बिना सेफ्टी शूज़ के तार छू लेता है तो उसे शॉक लग जाता है। इसका यही कारण है कि सेफ्टी शूज़ ना पहनने पर ग्राउंड के माध्यम से सर्किट कंप्लीट हो जाता है और उसके शरीर से होकर करंट ग्राउंड में चला जाता है, जिससे उस व्यक्ति को झटका लग जाता है। कई बार आपने देखा होगा कि कोई पक्षी ना ही वायर पर बैठता है ना ही उसकी बॉडी वायर को टच करती है, वह केवल दो वायरों के बीच से उड़कर गुजरता है, फिर भी उसको शॉक लग जाता है। यह कंडीशन कहलाती है इलेक्ट्रिकल कनेक्शन। इसी कंडीशन को समझेंगे हम अपने दूसरे पॉइंट इलेक्ट्रिकल कनेक्शन में। जैसा कि हम जानते हैं कि जब भी किसी तार में करंट फ्लो होता है तो उसके चारों ओर इलेक्ट्रिक फील्ड बन जाती है। इस इलेक्ट्रिक फील्ड का क्षेत्र तार में वोल्टेज पर निर्भर करता है। अगर तार में वोल्टेज अधिक होगा तो इलेक्ट्रिकल फील्ड का क्षेत्र अधिक होगा, यदि वोल्टेज कम होगा तो इलेक्ट्रिकल फील्ड का एरिया कम होगा। इलेक्ट्रिक वायर के विद्युत क्षेत्र में हमेशा कुछ न कुछ गैप रहता है। जब कोई पक्षी दो तारों के मध्य से गुजरता है और अगर वह किसी एक तार की इलेक्ट्रिक फील्ड में से गुजर जाता है तो उसको शॉक नहीं लगता। अगर वह इस प्रकार से गुजरता है कि वह दोनों इलेक्ट्रिक फील्ड के मध्य के गैप को फिल कर देता है और दोनों तारों की इलेक्ट्रिक फील्ड के संपर्क में से दोनों इलेक्ट्रिक फील्ड का लूप क्लोज हो जाता है और पक्षी के बॉडी में से होकर करंट पास हो जाता है, जिससे पक्षी को शॉक लग जाता है। यही स्थिति इंसान के साथ भी है। अगर कोई इंसान ओवरहेड लाइन में एक तार को पकड़ ले और किसी दूसरे तार के इलेक्ट्रिक फील्ड को टच कर जाए तो उसके तुरंत शॉक लग जाएगा। अब समझते हैं दूसरा कारण जो है हाई रेजिस्टेंस।
करंट का सिद्धांत यह है कि हमेशा लो रेजिस्टेंस पाथ का उपयोग करता है। दोस्तों, पक्षी के शरीर का रेजिस्टेंस बहुत अधिक किलो ओम या मेगा ओम तक होता है, जबकि इलेक्ट्रिक वायर का रेजिस्टेंस लगभग ज़ीरो ओम होता है, जिससे करंट वायर में फ्लो करना प्रेफर करता है। मुझे उम्मीद है कि आप अब पूरी तरह समझ गए होंगे कि तार पर बैठी चिड़िया को शौक क्यों नहीं लगता है और आपको अब अन्य कोई वीडियो देखने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें।